नए कृषि कानूनों के विरोध में किसानों का प्रदर्शन लगातार तीसरे दिन शनिवार को भी जारी रहा। विरोध प्रदर्शन के लिए एक स्थान निर्धारित होने के बावजूद किसानों ने शुक्रवार की रात दिल्ली के समीप सिंघु बॉर्डर पर गुजारी। अब शनिवार को किसानों ने एक बार फिर से बैठक की, जिसमें उन्होंने आगे की रणनीति पर मंथन किया। इसके बाद किसानों ने सिंघु बॉर्डर से नहीं हटने का फैसला लिया है। पुलिस लगातार किसान नेताओं के संपर्क में है और उन्हें समझाने का प्रयास कर रही है। वहीं किसानों के आंदोलन को लेकर सरकार भी अपनी प्रतिक्रियाएं दे रही है। हरियाणा के सीएम मनोहर लाल ने कहा कि किसान आंदोलन में कुछ असामाजिक तत्व घुस चुके हैं। उन्होंने ये भी कहा कि हमारे पास रिपोर्ट है, लेकिन इसका खुलासा अभी करना ठीक नहीं है। जैसे ही कोई पुख्ता प्रमाण मिलेगा तो जरूर बताया जाएगा। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने कहा कि किसान आंदोलन को पंजाब के किसानों ने खड़ा किया है। इस आंदोलन को किसानों की बजाय राजनीतिक दलों और संस्थाओं ने प्रायोजित किया है। हरियाणा के किसानों ने आंदोलन में भागीदारी नहीं की है। उन्होंने कहा कि मैं राजनीतिक दल के लोगों को कहना चाहता हूं कि अगर उनको राजनीति करनी है तो अपने नाम पर राजनीति करें, लेकिन किसानों के नाम पर सियासत नहीं होनी चाहिए। वहीं केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने कहा कि भारत सरकार किसानों की समस्याओं के लिए किसान यूनियन से बात करने के लिए पूरी तरह तैयार है। हमने उनको 3 दिसंबर का आमंत्रण भेजा है और मुझे आशा है कि वो सब लोग आएंगे और इस संवाद के माध्यम से रास्ता ढूंढेंगे। वहीं लखनऊ में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर अखिलेश यादव ने कहा कि किसानों के साथ इस तरह का बर्ताव भाजपा को छोड़कर किसी भी पार्टी ने कभी नहीं किया। ये वही लोग हैं जिन्होंने किसानों से कहा था कि वह न केवल ऋण माफ करेंगे बल्कि ऐसी नीतियां लाएंगे जो किसानों की आय दोगुना करेंगी। बताते चले कि सिंघु बॉर्डर पर आंदोलनरत किसानों का गुस्सा लगातार बढ़ता जा रहा है। उन्होंने गुस्से में बॉर्डर पर ही प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का पुतला फूका। आंदोलनरत किसानों के साथ अब कांग्रेस खुलकर खड़ी हो गई है। दिल्ली कूच के दौरान जीटी रोड पर कांग्रेस विधायकों व शीर्ष नेताओं ने किसानों को अपना पूरा समर्थन देते हुए तन मन धन से साथ निभाने का वायदा किया। नेता प्रतिपक्ष भूपेंद्र सिंह हुड्डा ने सोनीपत के विधायक सुरेंद्र पंवार के जरिए किसान नेता व भाकियू अध्यक्ष गुरनाम चढ़ूनी व किसानों को अपना संदेश भेजा। किसान आंदोलन के कारण नेशनल हाईवे 44 पूरी तरह से जाम है। वहीं किसानों के प्रदर्शन के कारण केजीपी, केएमपी एक्सप्रेसवे समेत अन्य मार्ग भी जाम हो गए।
इससे इन सभी जगहों पर करीब तीन हज़ार ट्रक जाम में फंस गए और उनकी लंबी लाइन लग गई। इससे दिल्ली समेत कई राज्यों में फल, सब्ज़ी व अन्य ज़रूरी सामान की सप्लाई बाधित हो गई है। प्रदर्शनकारियों ने कहा कि पंजाब और हरियाणा से हज़ारों किसान इस आंदोलन में हिस्सा लेने के लिए यहाँ आए हैं। हम यहाँ से लौटकर अपने घर नहीं जाएँगे। हम यहीं डटे रहेंगे और अपने हक की लड़ाई लड़ेंगे। सिंघु बॉर्डर पर किसानों की बैठक के बाद एक प्रदर्शनकारी ने कहा कि हम दिल्ली से पंजाब जाने वाले मुख्य रास्ते पर ही प्रदर्शन करेंगे। उन्होंने कहा कि हम यहीं बैठकर प्रदर्शन करेंगे। हम सिंघु बॉर्डर से नहीं हटेंगे और यही अपनी लड़ाई जारी रखेंगे। सिंधु और टीकरी बॉर्डर पर इकट्ठा हुए किसानों ने बुराड़ी के निरंकारी ग्राउंड में जाकर विरोध प्रदर्शन करने से इनकार कर दिया है। वहीं दिल्ली पुलिस लगातार किसान नेताओं के संपर्क में है। उन्हें समझाने बुझाने का प्रयास कर रही है।
ऐसे ही लेटेस्ट खबरें पाने के लिए बेल आइकन को क्लिक कर हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।
JBD Banquets लाए हैं Incredible Marriage Palace Rajgharana and the finest banquet hall Jyoti Garden. World class catering, centrally air conditioned, lush green lawns, state of the art lightning.
A perfect venue for wedding, launching and parties. Rajgharana and Jyoti Garden at JBD Banquets Enterprise.